मैं सबसे पहले
Your friend has come.
उन लोगों को जिन्होंने कोरोना काल में अपनी जान गंवाई, ऐसे हमारे कई साथी, इस सदन के साथी, केंद्र के मंत्री, हमारे मेंबर पार्लियामेंट्स, दूसरे सदन के हमारे मेंबर पार्लियामेंट्स, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के खुद एम एल ए और सिटिंग मिनिस्टर, ऐसे कई उत्तर प्रदेश के मंत्री और विधायक और देश के विभिन्न क्षेत्रों के जनप्रतिनिधि और ख़ासतौर से जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, उन्होंने अपनी जान गंवा करके इस कोविड कोरोना काल में अपनी सेवाएं दी।
I don't know your friend.
मैं उन सबको इस सदन की तरफ से श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। मैं आज के माननीय स्वास्थ्य मंत्री, जो पहले शिपिंग मिनिस्टर थे, उनका भी मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने शिपिंग मिनिस्टर रहते हुए जो भूमिका निभाई ऑक्सीजन सप्लाई में, उनके लिए उनको भी मैं अप्रिशिएट करता हूं। सब जानते हैं कि कोरोना में किस तरीके से स्थितियां थीं। मैं स्वयं कोविड वार्ड में गया। जब मैं कोविड वार्ड में जा रहा था तो मेरे जिला प्रशासन के लोग मुझसे कह रहे थे, अरे आप क्या कर रहे हैं? हमने कहा हम इनका हौसला बढ़ाने जा रहे हैं। सभापति महोदय, पूरे देश ने देखा किस तरीके से हम लोगों ने लापरवाही बरती, छोटे से राजनीतिक फायदे के लिए लोगों की जान को जोखिम में डाला। पूरे देश ने देखा कि जब बंगाल के अंदर चुनाव हो रहा था तो इस देश के माननीय प्रधानमंत्री जाकर के रैलियां कर रहे थे। उत्तर प्रदेश के अंदर पंचायत चुनाव कराया गया, उस सेकंड वेव की पीक में पंचायत चुनाव हुआ। सैकड़ों सैकड़ों टीचर्स जो उनकी ड्यूटी लगाई गई, उनके परिवारों ने उन्हें खो दिया। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने रिकॉग्नाइज भी किया कि जो ड्यूटी में मरे, जिनकी जान गई, उनको कंपनसेशन दिया जाएगा। लेकिन सिर्फ जो ऑन ड्यूटी थे, जो उस बारह घंटे की आठ घंटे की ड्यूटी पे थे, लेकिन जो वहां से कोविड लेके गए और दो दिन बाद अपने घर पे जिनकी डेथ हुई, एक दिन बाद चौबीस घंटे बाद किसी अस्पताल में डेथ हुई, तो उनको कोई कंपनसेशन नहीं दिया जा रहा है। सभापति महोदय, मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि जिस चीज को अवॉइड किया जा सकता था, उसको अवॉइड नहीं किया। पूरे देश ने देखा, लखनऊ के अंदर एक क्रिमेशन ग्राउंड था, वहां पर चिताएं फूकी जा रही थी, Media ने दिखाया तो पता चला कि अगले दिन वहां शीट लगा करके बाउंड्री वॉल खड़ी कर दी गई, टीन के शेड लगा दिए गए कि Media ना देखे। गंगा के किनारे किस तरीके से लाशों को की बेअदबी हो रही थी, मैं वो अल्फाज यूज नहीं करना चाहता कि जानवर जो हैं, कुत्ते जो हैं, उन लाशों को नोच रहे थे। ऐसा भयावह सीन कोई इमेजिन नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी हम अपना सीना ठोक रहे हैं कि हमने फतेह हासिल कर ली, हमने कोरोना पे जीत हासिल कर ली। मैं कहना चाहता हूं माननीय सभापति महोदय, आपके माध्यम से कि इसमें सबसे ज्यादा अगर किसी का नुकसान हुआ है तो इस देश का जो भविष्य है, जो बच्चे हैं, जो गरीब है, उसका हुआ है। इस देश में डिजिटल डिवाइड हुआ है। इस कोरोना काल में ऑनलाइन क्लासेस होगी। आप जानते हैं, हम जानते हैं कि कितनी जगह गांव देहात के अंदर इंटरनेट का कनेक्शन काम करता है, कितने परिवारों के पास जो है लैपटॉप, आईपैड या मोबाइल फोन है, और उन गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं। सरकार ने अगर कहीं किसी स्टेट गवर्नमेंट ने कह भी दिया कि स्कूल को फीस अभी नहीं लेनी जब तक कोविड है, तो स्कूल की यूनियन, स्कूल की एसोसिएशंस तो इकट्ठा होकर के कोर्ट से ऑर्डर ले आई कि साहब फीस तो फीस, आपको जो है डेवलपमेंट चार्जेस भी देने पड़ेंगे, लेकिन इस देश का गरीब, इस देश का Dalit, इस देश का पिछड़ा, उसकी पैरवी कौन करेगा जाकर के कोर्ट के अंदर? सरकार के वकीलों ने उनकी पैरवी नहीं की। सभापति महोदय, मैं आपकी सिर्फ दो मिनट में लेना चाहता हूं। पीएम केयर की यहां बात हुई, मैंने भी पीएम केयर फंड में अपनी एक महीने की सैलरी पहले ही दिन दी थी। सीएसआर फंड उसमें गया, उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, मुझे उससे कुछ पता नहीं, वो सरकार जाने, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन मेरे क्षेत्र में अभी यहां डंका पीटा जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बढ़ गया। सर मैं मैं एक मिनट में अपनी बात कर रहा हूं, मैं एक मिनट में मैं आपको लेटर दिखाता हूं।
Please conclude.
बीस अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का लेटर है अमरोहा के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के सी एम एस का उत्तर प्रदेश शासन को कि अस्पताल के अंदर एक साल से इंसुलिन तक मौजूद नहीं है, दवाइयां के पूरी लिस्ट लिखी है, तीन लेटर लिखे, बारह अक्टूबर दो हज़ार बीस को लिखा, पांच फरवरी दो हज़ार इक्कीस को लिखा, ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को लिखा, दवाइयां तक नहीं है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में। मैं बस अपनी बात यहीं खत्म करता हूं, एक मिनट में अपनी बात खत्म करता हूं।
Please conclude, conclude.
मैं इतना ही कहूंगा माननीय मंत्री जी से आपके माध्यम से कि वेंटिलेटर्स आ गए, ऑक्सीजन प्लांट लग गए, लेकिन उनको चलाने वाले स्किल्ड टेक्नीशियन स्टाफ की अति आवश्यकता है, हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर्स की अति आवश्यकता है। और मैं इन्हीं यही बात खत्म करूंगा, मैं एक चीज और कहूंगा, क्योंकि हम उत्तर प्रदेश से आते हैं, पश्चिम उत्तर प्रदेश हम से आते हैं, और पश्चिम उत्तर प्रदेश और दिल्ली मिला जुला है। मैं आपको बताऊं कि साउथ ईस्ट दिल्ली में बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, अपोलो है, एक्सकॉर्ट है, दुनिया भर के हैं, फोर्टिस है, लेकिन कोई सरकारी अस्पताल नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वेस्टर्न यूपी, नोएडा और उत्तर Delhi के इस इलाके को ध्यान में रखते हुए, इसकी Population को ध्यान में रखते हुए, जामिया मिलिया इस्लामिया की बहुत पुरानी डिमांड है मेडिकल कॉलेज की।
Yes. Please conclude now, Danish ji. Your time is over.
आप एक मेडिकल कॉलेज जामिया मिलिया इस्लामिया को सैंक्शन करने की आप का यहाँ वादा करें।
Thank you.
मैंने आदरणीय प्रधानमंत्री जी को भी चिट्ठी लिखी है और मैं मांग करता हूं कि जामिया को मेडिकल college दें और यह भी बताएं कि बूस्टर डोज कब लगेगी और बच्चों की वैक्सीन कब से स्टार्ट होगी।
Thank you. Or please sit down, please sit down. Please, please.
बहुत बहुत धन्यवाद Sir.
Thank you.
हम लेकर आ रहे हैं डिबेट का नया प्रोग्राम देश के साथ, जहां होगी हर अहम मुद्दे पर बात। कोई हंगामा नहीं, शोर शराबा नहीं, टीवी चैनलों की तरह लड़ाई झगड़ा नहीं और ना हाथा पाई। देश के साथ में हम बात करेंगे मुल्क के बुनियादी इश्यूज़ पर, इंसानी हुकूक पर, आलम इस्लाम के मसाइल पर, अक़लियतों, Dalit ओं और आदिवासियों के साथ होने वाले जुल्म पर और उन तमाम इश्यूज़ पर जिसे मेन स्ट्रीम Media में जगह नहीं दी जाती है। पैनलिस्ट के तौर पर हमारे साथ जुड़ेंगे हिंदुस्तान और दूसरे मुल्कों के तज्ज़िया निगार, दानिशवरान, जर्नलिस्ट, कलमकार, वकला, उलमा, समाजी कारकुनान, सियासतदान और मुख्तलिफ उमूर के माहिरीन। संजीदा गुफ्तगू, बावक़ार अंदाज़, पुरसकून माहौल और सिर्फ मुद्दे पर बात Millat Times के प्रोग्राम की होगी यही ख़ास पहचान। Millat Times के YouTube, Facebook, Twitter और दूसरे प्लेटफॉर्म पर देखिए एक साथ लाइव सोमवार से जुमा तक रात आठ बजे मेरे साथ यानी Shams Tabrez Qasmi के साथ।
हमारी वीडियोस देखने के लिए बेहद शुक्रिया। Millat Times की खबरें पढ़ने, सुनने और देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से App डाउनलोड करें। यहां आप उंगली की क्लिक में पढ़ सकते हैं चार ज़बानों में News, Urdu, Hindi, अंग्रेज़ी, बंगला। आप App पर Millat Times की वीडियोस भी देख सकते हैं। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। Twitter और Instagram पर भी Millat Times को फॉलो करें। Millat Times की स्टोरीज हासिल करने के लिए Telegram और Whatsapp पर बराह रास्त हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे काम से आप मुतमईन हैं तो इसे जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमें सपोर्ट करें। स्क्रीन पर दिख रहे और डिस्क्रिप्शन में दिए गए अकाउंट नंबर पर Millat Times को अपनी रकम भेज सकते हैं। अगर आपके इलाके का कोई मामला है, आपकी मसाइल को Media में जगह नहीं दी जा रही है तो हमें ईमेल करें या Whatsapp पर मैसेज करें। हम उठाएंगे आपकी आवाज़। Millat Times मतलब मजलूमों की आवाज़, नफ़रत के ख़िलाफ़ जंग, फ़र्ज़ी खबरों से निजात। W W W dot Millat Times dot com.